हेलो गाइस, भाई आज हमारे साथ है मारुति सुजुकी की सॉरी टोयोटा की इनोवा हाईक्रॉस एंड मारुति की Invicto. तो ऐसी कुछ जो है ना भाई इसकी की देखने को मिलती है अपने को, वही सिमिलर जो है फीचर्स वगैरह देखने को मिलते हैं। बाकी कोई भी चेंजेस जो है ना यहाँ पे आपको नहीं देखने को मिलते हैं। बट हाँ, कोई कुछ कुछ जो फीचर्स है ना वो कम करे हैं Invicto में, बताऊंगा मैं आपको, ऑफकोर्स बताऊंगा एंड प्राइसिंग भी बताऊंगा, कौन सी प्राइस से स्टार्ट होती है नहीं होती है। एंड इस जगह पे शूट करने का रीज़न तो भाई आपको मालूम ही है, गाड़ी अभी डेमो में अवेलेबल नहीं है तो सॉरी माफ़ कर देना मुझे, यहाँ पे शूट करना पड़ रहा है। तो ऐसी कुछ जो है ना इसकी की देखने को मिलती है अपने को, सिमिलर जो है इनोवा हाईक्रॉस वाली की यहाँ पे देखने को मिलती है। लॉक एंड अनलॉक के फंक्शंस दोनों भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं। एंड भाई अलग ही लेवल की गाड़ी जो है ना टोयोटा ने यहाँ पे बनी है, बट मारुति को क्यों दी है भाई, सो सैड। <laughs> तो यहाँ पे जो है ना बूट ओपनिंग वाला हेड, पावर टेलगेट वाला स्विच भी जो है यहाँ पे देखने को मिलता है। ऐसा कुछ जो है इसका बैक लुक जो है देखने को मिलता है। दोनों भी की जो है अपने को साथ में देखने को मिलती है। एंड ऐसे कुछ जो है इसके फ्रंट लुक्स जो है ना देखने को मिलते हैं अपने को, जो कि बहुत ही सही लगता है। एंड वही मारुति वाली लेगेसी जो है मारुति ने यहाँ पे कंटिन्यू करी है, उनकी जो है ग्रिल यहाँ पे देखने को मिलते हैं अपने को। एंड वही उनका भर भर के ग्रिल में जो है ना क्रोम यहाँ पे अपने को देखने को मिलता है ऑफकोर्स। एंड यहाँ पे जो है ना फर्स्ट टाइम मारुति ने बड़ा सा जो है लोगो यहाँ पे सुजुकी का देके रखा है। थ्री सिक्सटी डिग्री वाला फ्रंट कैमरा यहाँ पे देखने को मिलता है। पियानो फिनिशेस जो है ना यहाँ पे अपने को देखने को मिलती है कंप्लीट। एंड यहाँ पे जो है अपना इसका इंडिकेटर जो है देखने को मिलता है। फोर पार्किंग सेंसर जो है ना फ्रंट में देखने को मिलते हैं। लुक बहुत ही मस्त लगा मुझे, बहुत ही मतलब एक प्रीमियम जो है ना फील आती है। पियानो फिनिश का यहाँ पे जो है ज़्यादा यूज़ करा गया है इस रीज़न से शायद हो सकता है ऐसा। And one seventy eight something का जो है ग्राउंड क्लियरेंस एम एम का जो है ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे देखने को मिलता है अपने को। एंड ऐसी कुछ जो है ना बहुत ही मस्त जो है अपने को स्किड प्लेट्स जो है यहाँ पे देखने को मिलती है, जो कि बहुत ही सही है भाई। एंड सभी चीज़ों की बात करेंगे तो आते साइड में तो भाई हाँ वॉक अवे वाला फीचर जो है ना देखने को मिलता है यहाँ पे। ऐसी कुछ जो है ना बहुत ही लंबी चौड़ी जो है अपने को यहाँ पे अपनी Invicto देखने को मिल रही है। एंड साइड लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ जो इसके साइड लुक्स देखने को मिलते हैं। कट्स एंड क्रीजेस तो भाई दिए गए हैं। बॉडी लैंग्वेज बॉडी डिज़ाइन जो है सेम वही है टोयोटा वाली, बट यहाँ पे जो है ना अलॉयज में चेंज है, बाकी कोई भी चीज़ जो है यहाँ पे मारुति ने डिफरेंट करी नहीं है। <clears throat> तो ऐसा है भाई। एंड साइड के लुक्स में इतना कोई खास डिफरेंस मुझे यहाँ पे लगा भी नहीं है। व्हील आर्चेस भी जो है यहाँ पे ब्लैक में देखने को मिल जाते हैं अपने को। टायर साइज़ की बात करें तो यहाँ पे मारुति ने टायर साइज़ कम करा है, ऑफकोर्स भाई करेंगे हैं। एंड यहाँ पे जो है टायर साइज़ देखे रखा है अपने को two fifteen sixteen R seventeen वाले जो है डायमंड कट अलॉयज जो है यहाँ पे देखने को मिलता है, बट डिज़ाइन में ना बहुत ही सही लग रहे हैं। एंड सही लुक्स जो है ना गाड़ी के यहाँ पे देखने को मिलते हैं अपने को। रियर लुक्स की बात करें तो यहाँ पे ऐसे कुछ जो है इसके टेल लाइट्स देखने को मिलती है। एंड हाइब्रिड की बैजिंग, हाँ भाई यह है इसका हाइब्रिड वेरिएंट। एंड इंजन भी जो है इसमें आपको गैसोलीन वाला पेट्रोल इंजन जो है टू हंड्रेड सी सी का यहाँ सॉरी टू थाउजेंड सी सी का जो है पेट्रोल इंजन इसमें देखने को मिलता है, कोई भी डीजल का ऑप्शन नहीं है। ऑफकोर्स सब जो है अब ई वी एस की तरफ भाग रही है तो भाई कर रहे हैं ऐसे लोग। इस गाड़ी में अगर डीजल इंजन होता ना इतनी सेल होती इस गाड़ी की, मतलब अगर ये चार हज़ार यूनिट पर मंथ बिक रही है तो यहाँ पे जो है डीजल में होने के बाद ये गाड़ी बिकती आठ हज़ार पर मंथ। जो है कुछ चेंजेस मेरे तरफ से मैं ओपिनियन बता रहा हूँ। एंड रियर लुक जो है ना कुछ इस तरह से देखने को मिलता है अपने को, जो कि बहुत ही सही दिखते हैं एंड मुझे तो बहुत सही लगे। एंड ये जो है ना लुक्स थोड़े थोड़े टोयोटा की रैव फोर से ऑफकोर्स मिलेगी, टोयोटा की गाड़ी है तो। एंड ऐसे कुछ जो है mounted stop lamp, shark fin antenna जो है ऊपर दिया गया है। स्पॉइलर जो है यहाँ पे देखने को मिलती है, कुछ इस तरह की जो है पियानो फिनिश यहाँ पे दी गई है। टोयोटा इन की जो है हाई क्रॉस में अलग टाइप के जो है टेल लाइट्स देखने को मिलता है, बट यहाँ पे जो है ना थोड़े से इन्होंने कट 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 वाली जो है डिज़ाइन इनको पहले से पसंद है तो दे रहे हैं भाई मारुति वाले। एंड यहाँ पे जो है क्रोम की फिनिश दी गई है, वाइफर्स डिफॉगर्स यहाँ पे दिए गए हैं साथ में। ऑफकोर्स ये इसका टॉप एंड वेरिएंट है अल्फा, एंड उसके रीज़न से जो है यहाँ पे सभी फीचर्स तो बनते ही है भाई। बट टॉप एंड वेरिएंट होने के बाद भी तीस बत्तीस लाख तक जाने के बाद भी, थर्टी थर्टी टू लैक्स की प्राइस में जाने के बाद भी बहुत सारे फीचर्स कम करे हैं मारुति ने, बट वहाँ पे जो है टोयोटा प्रैक्टिकल लगता है मुझे। एंड ये इसका हाइब्रिड वेरिएंट, तो ऑफकोर्स बैटरी तो इसमें रहेगी बट बूट में नहीं है, वो एक अच्छी बात है। यहाँ पे Invicto की बैजिंग दी गई है एंड फिर से ऐसी कुछ जो है ना साइड लुक्स इसकी देखने को मिलती है। एंड यहाँ पे जो है पेट्रोल टैंक की बात किया तो यहाँ पे सेवेंटी फाइव लीटर्स का समथिंग सेवेंटी लीटर्स का बूट अपना पेट्रोल टैंक जो है देखने को मिलता है। तो ऐसे कुछ जो है भाई इसके लुक्स देखने को मिलते हैं। एंड साइड मिरर पे जो है ना भाई यहाँ पे ना three sixty degree camera. And भाई जैसे मैं गाड़ी के पास आया हूँ, गाड़ी अनलॉक तो नहीं हुई है बट ये जो पडल लैंप है ना अपने आप ही जो है स्टार्ट हो गया है। एंड वही अपने टर्न इंडिकेटर्स जो है यहाँ पे अपने को देखने को मिलते हैं। एंड भाई फीचर्स तो ना भर भर के डाले इन्होंने। एंड रिवर्स में भी जो है अपने को फोर पार्किंग सेंसर्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। रियर की डिज़ाइन जो है ना मुझे बम्पर की इतनी खास नहीं लगी है जितनी इनोवा क्रिस्टा की लगी है, छोड़ो भाई। एंड रियर में भी जो है अपने को यहाँ पे रिवर्स कैमरा दिया गया है। एंड साइड लुक्स की बात करें तो वही अपने door handles chrome and body finish में जो है दोनों साथ में देखने को मिलते हैं। एंड यहाँ पे जो है भाई बहुत ही सही तरह के जो ना फीचर्स दिए गए, बट वो टोयोटा की तरफ से ही है। एंड यहाँ पे जो है सेंसर वाला दिया गया है सब सिस्टम के लिए एंट्री वाला फंक्शन। जैसे मैं यहाँ पे टच करूँगा गाड़ी लॉक होगी एंड जैसे मैं इसके अंदर हाथ डालूंगा गाड़ी जो है अपने आप ही जो है अनलॉक हो जाएगी, जो कि बहुत ही सही चीज़ जो है ना मुझे लगी है यहाँ पे टोयोटा की, मतलब मारुति की। एंड शायद मुझे कंफ्यूज भी मैं हो रहा हूँ कि रिव्यू कौन सी गाड़ी का कर रहा हूँ, शायद टो, टोयोटा का कर रहा हूँ कि मारुति invicto का कर रहा हूँ। यहाँ पे जो है बहुत ही बड़ा कन्फ्यूजन है। एंड यहाँ पे जो है इसके पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं, क्रोम डोर हैंडल्स जो है देखने को मिलता है, मेमोरी वाला फंक्शन भी जो है यहाँ पे देखने को मिलता है। ऑफकोर्स सीट जो है इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल यहाँ पे दी गई है।
गाड़ी ऊंची बहुत है भाई, इन एंड इग्रेस भी बहुत ही सही दिया गया है। एंड सीट के नीचे जो है ना इसकी बैटरी अपने को यहाँ पे प्लेस देखने को मिलती है, जिसकी वजह से आपका बूट स्पेस जो है ना कम नहीं होता है। एंड बॉटल बॉटल होल्डर की स्पेस वगैरह जो है बहुत ही सही दी गई है। एंड यहाँ पे स्पीकर का जो है अपने जे बी एल वाले तो ऑफकोर्स नहीं देखने को मिलेंगे। यहाँ पे जो है कुछ इस तरह की जो है रोड गो वाली जो है डिज़ाइन यहाँ पे दी गई है, सिल्वर फिनिश यहाँ पे दी गई है, सॉफ्ट टचेस भी यहाँ पे दोनों ऊपर नीचे अपने को देखने को मिलते हैं। चलते भाई अंदर क्या कुछ फीचर्स अंदर की साइड भी जो है देखने को मिलता है अपने को। तो भाई तो गाइस भाई ऐसा कुछ जो इसका इंटीरियर देखने को मिलता है अपने को अंदर से। एंड भाई एक बार मैं कर ही लेता हूँ उसको स्टार्ट। एंड ऐसी कुछ है ना भाई ये स्टार्ट होती है, जो कि ना भाई पता भी नहीं चलती कि स्टार्ट हुई है या ना नहीं हुई है। ऐसा कुछ जो इसका सेंटर कंसोल है यहाँ पे अपने को देखने को मिलता है, वही अपना इनोवा हाईक्रॉस वाला ही सभी चीज़ें जो है यहाँ पे देखने को मिलती है। ऑफकोर्स वही देखने को मिलेगी भी आपको, क्योंकि भाई है ही ना टोयोटा की गाड़ी, तो बहुत ही यूनिक सा जो है ना टोयोटा ने मतलब मारुति ने यहाँ पे इनका auto dimming I R V M जो है यहाँ पे दे के रखा है। एंड यहाँ पे जो है इसके पूरे कंट्रोल्स दिए गए सनरूफ के। यहाँ पे आपको बड़ी सी जो है पैनोरामिक सनरूफ दी गई है। एंड यहाँ पे सनवाइजर कुछ इस तरह से जो है विथ लाइट देखने को मिल जाते हैं यह ऐसे। एंड भाई बहुत ही बढ़िया जो है ना फीचर्स यहाँ पे देखे रखे हैं मारुति ने एंड सॉरी टोयोटा ने। एंड इस साइड भी जो है वैनिटी मिरर विथ लैंप आपको देखने को मिलता है। चारों चारों पाँच छः भी जो है ग्रैब हैंडल्स यहाँ पे अपने को जो है देखने को मिल रहे हैं, जो कि बहुत ही सही चीज़ है। एंड यहाँ पे जो है इसमें इसका जो है अपने को टेन पॉइंट टू इंचेस का जो है डिस्प्ले यहाँ पे देखने को मिल जाता है। एंड एक बार मैं इसको कर लेता हूँ स्टार्ट भाई, देखो कुछ इस तरह से जो है ना अपनी ई वी पे स्टार्ट हो चुकी है। ये इसका सेंटर कंसोल है, कुछ इस तरह से देखने को मिलता है अपने को, जो कि भाई बहुत ही सिंपल है। बाकी कुछ फीचर्स यहाँ पे दिए नहीं गए हैं। Driving modes, E V E V mode, traction control भी जो है यहाँ पे देखने को मिलता है। होल्ड का फंक्शन भी जो है यहाँ पे देखने को मिलता है अपने को। And auto electronic parking brake भी जो है यहाँ पे देखने को मिल जाता है। थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा कुछ जो है इस तरह से देखने को मिलता है अपने को, जिसकी क्वालिटी डिसेंट सी जो है बहुत ही डिसेंट सी क्वालिटी यहाँ पे अपने को देखने को मिलती है। स्टीयरिंग का फीडबैक भी जो है ना बहुत ही सही है। दोनों भी साइड पैडल शिफ्टर्स आपको देखने को मिलते हैं। एंड दोनों भी साइड जो है अपने वाइफर्स के कंट्रोल्स एंड इंडिकेटर्स के लाइट्स के कंट्रोल्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड ऐसी कुछ जो है ना इसकी डिज़ाइंस देखने को मिल रही है डैशबोर्ड की कंप्लीट। ग्लव बॉक्स की बात अगर मैं करूँ तो बहुत ही डिसेंट सा ग्लव बॉक्स दिया गया है, बट इस गाड़ी में ना मारुति वाली फील नहीं आ रही है, क्योंकि मारुति में हर जगह मारुति मारुति लिखा रखा है, बट यहाँ पे जो है ना उल्टा ही काम मुझे लगा है, क्योंकि यहाँ पे हर जगह पे टोयोटा लिखा लिखे देखने को मिल जाएगा आपको, सिवाय इस चीज़ के। यहाँ पे अपने को सिर्फ जो है मारुति का लोगो देखने को मिलता है, बाकी कुछ भी नहीं है इस गाड़ी में वैसे अगर मारुति का हो तो। एंड चलते भाई पीछे पीछे भी क्या कुछ जो फीचर्स देखने को मिलते हैं, बट भाई यहाँ पे जो है दो कप होल्डर्स दिए गए हैं। आर्मरेस्ट यहाँ पे देखने को मिलता है, ये भी सॉफ्ट टच में देखने को मिल जाता है अपने को। बहुत ही अच्छी खासी स्पेस भी जो है इसमें भी देखने को मिल जाती है। एंड ऐसा कुछ जो है ना भाई डैशबोर्ड इसका देखने को मिलता है अपने को। सिक्स स्पीकर्स का जो है सराउंड साउंड सिस्टम जो है देखने को मिलता है अपने को, जो कि अपने को जे बी एल का यहाँ पे नहीं देखने को मिलता। एंड हाँ भाई अब मैं बताऊंगा आपको कौन सी कौन सी चीज़ें जो है इसमें नहीं देखने को मिल रही है अपने को। वो है अपना फर्स्ट एडास हो गया, दूसरी चीज़ जो हो गई अपनी जे बी एल का फंक्शंस एंड पीछे जाके भाई बताऊंगा मैं आपको क्या कुछ जो है पीछे नहीं देखने को मिलता। एंड यहाँ पे भी जो है ना अपने को यहाँ पे इसका माइक दिया गया है। एंड क्वालिटी में थोड़ी सी चीज़ें जो है ना मुझे लगी हैं, बट उतना चलता रहता है। दोनों भी साइड जो है ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं एंड बहुत सारे फीचर्स जो है ना यहाँ पे देखने को मिलते हैं। वेंटिलेटेड सीट्स दी गई है, डुअल जोन ए सी यहाँ पे देखने को मिलता है अपने को। एंड भाई सभी फंक्शन जो है यहाँ पे देखने को मिल जा मिल ही जाते हैं। एंड यहाँ पे ई सी वी टी वाला जो है ट्रांसमिशन ऑफकोर्स यहाँ पे देखने को मिलेगा ही मिलेगा। एंड अगर आपको बूट यहाँ से ओपन करना है, हेडलाइट के जो है लेवल कंट्रोल्स जो है यहाँ पे अपने को दोनों भी साइज देखने को मिल जाते हैं। एंड स्टीयरिंग कंट्रोल की बात करें तो ऐसे कुछ जो है इसके स्टीयरिंग कंट्रोल दिए गए हैं, क्रूज कंट्रोल के जो है मोड्स यहाँ पे दिए गए हैं। एंड यहाँ पे जो है इसके इंफोटेनमेंट के कंट्रोल जो है देखने को मिल जाते हैं अपने को गाइस। तो चलते भाई पीछे पीछे बता दूं मैं आपको क्या कुछ जो है फीचर्स देखने को मिलते हैं। ये इसकी मेमोरी सीट्स जो है यहाँ पे देखने को मिल रही है। एंड जैसे मैंने वन दबाया तो ये आगे जाने लग गई है। एंड ये मुझे भी आगे कर रहा है तो मैं इसको पीछे ही कर देता हूँ भाई, बहुत नीचे लाके जो है इसने बैठा दिया है मेरे को। हाँ तो एक बार मैं इसको पीछे कर लेता हूँ। एंड चलते गए पीछे क्या कुछ जो है फीचर्स आपको पीछे भी जो है देखने को मिलते हैं। एंड चलो भाई, तो गाइस अपन आ चुके हैं पीछे। एंड ऐसे कुछ जो इसका बहुत ही एरी एरी जो है ना कैबिन फील करता है, मतलब फील आती ही है भाई, बहुत ही बढ़िया जो है फील यहाँ पे मुझे आ रही है। एंड लेग रूम की बात अगर करूँ ना भाई, बहुत ही भर भर के स्पेस जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। बहुत ही मतलब बहुत ही जो है एरी रूमी फील जो है यहाँ पे मुझे आ रही है। भले ही इसमें जो है इंटीरियर ब्लैक कलर का कलर का क्यों नहीं दिया गया हो, बट यहाँ पे ना फील भाई बहुत ही एरी आ रही है। एंड दोनों भी साइड जो है इसके सीट पॉकेट्स देखने को मिलते हैं। थ्री के जी का जो है हुक यहाँ पे अपने को देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे जो इसके ए सी के कंट्रोल्स एंड अपना इल्यूमिनेटेड फंक्शन वाले जो है दोनों भी कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं। एक यहाँ पे टाइप सी एंड दो सॉरी दोनों भी जो है अपने को यहाँ पे टाइप सी पोर्ट जो है देखने को मिल रहा है। ए सी के कंट्रोल्स जो है नीचे ही देखने को मिलते हैं, पीछे वाले को भी सेपरेटली दिए गए हैं। एंड ए सी के वेंट्स जो है ना अपने को ऊपर के साइड देखने को मिल जाते हैं दोनों भी साइड। मतलब भाई टोयोटा ना करता है तो बहुत ही यूनिक करता है, बट हमेशा से टोयोटा निकलता रहता है भाई। बट ये जो गाड़ी है ना भाई है मारुति की, तो सॉरी हमेशा टोयोटा निकलने के लिए। एंड यहाँ पे जो है अपने को ये भी चीज़ जो है ना देखने को मिलती है, जो कि भाई हर एक प्रीमियम गाड़ी में देखने को मिल रही है। तो टोयोटा ने अपना कदम बड़े करके दिल बड़ा करके यहाँ पे देखे रखे थे, बट उसका यूज़ तो असली मारुति वाले रह रहे हैं। एंड यहाँ पे जो है कुछ इस तरह की जो है इसकी सनरूफ जो है देखने को मिलती है, बहुत ही एरी फील जो है यहाँ पे देती है। एंड यहाँ पे जो है इल्यूमिनेटेड लाइट जो है यहाँ पे देखने को मिल रही है अपने को। एंड पीछे की साइड की डोर की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ अपने को पावर विंडो के स्विचेस दिए गए हैं, क्रोम डोर हैंडल्स दिए गए, सॉफ्ट टचेस जो है दोनों भी साइड ऊपर नीचे देखने को मिल ही जाते हैं अपने को। एंड यहाँ पे बाकी कोई जो है चेंजेस यहाँ पे नहीं करे गए हैं। सेवन एयरबैग्स जो इसमें देखने को मिलते हैं सेफ्टी रेटिंग्स के साथ। सेफ्टी रेटिंग अभी आई नहीं है इसकी, बट कह नहीं सकते भाई। एंड ये इसका सेवन सीटर वाला वेरिएंट, तो यहाँ पे जो है दोनों भी सीट्स देखने को मिलती हैं।
अपनी डंबल सीट्स। एंड यहाँ पे जो है अपना इसका कप होल्डर्स भी देखने को मिलते हैं, जो कि फोल्ड भी अपने आप हो जाता है। अगर आप इसको ऐसे रखना चाहो तो रख सकते हो। एंड यहाँ पे अपना हैंडल्स दिए गए हैं एंड सीट्स कुछ इस तरह से जो है देखने को मिल जाती हैं अपनी। एंड भाई चलते हैं पीछे। पीछे जाने की भी ज़रूरत नहीं है भाई, क्योंकि स्पेस जो है ना बहुत ही अच्छी खासी दी गई है। डिसेंट सी स्पेस जो है यहाँ पे देखने को मिलती है, बट थाई सपोर्ट भी बहुत ही सही यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल जाता है अपने को। एंड दोनों भी साइड जो है चार्जिंग पोर्ट्स दिए गए हैं, कप होल्डर्स भी जो है पीछे की साइड अपने को देखने को मिल जाते हैं। एंड भाई छोटी छोटी चीज़ों का बहुत ही अच्छी तरीके से ध्यान रखा है तो एडजस्टेबल सीट बेल्ट्स भी जो है यहाँ पे ऑफकोर्स देखने को मिल रहे हैं अपने को। यहाँ पे आपको दिक्कत एक होगी कि आपको जो है पैर लंबे करने में जो है थोड़ी दिक्कत हो सकती है बैटरी बैटरी की वजह से। एंड भाई चलते हैं पीछे, जो है बूट में आपको दिखा देता हूँ कैसा कुछ जो है बूट स्पेस वगैरह आपको देखने को मिलती है। तो यहाँ पे जो है गाइस अपने को इसका जो बूट है, जो डिक्की है, इसकी इलेक्ट्रॉनिक देखने को मिलती है, जो कि खुलती बहुत स्लो है। एंड की से भी जो है दूसरा ऑपरेट अपन इसको कर सकते हैं। ऐसी कुछ जो इसकी थर्ड रो देखने को मिलती है, बहुत ही डिसेंट सी स्पेस जो है यहाँ पे थर्ड रो बूट में इसकी दी गई है बहुत, बट कहे ना वैसे तो बहुत ही अच्छी खासी स्पेस जो है यहाँ पे दी गई है। थर्ड हेडरेस्ट जो है बीच बीच वाले बंदे के लिए जो है यहाँ पे देखने को मिलता है। अगर मैं इसको फोल्ड कर देता हूँ तो बहुत ही बहुत ही अच्छी खासी जो है ना स्पेस भाई यहाँ पे अपने को देखने को मिल जाती है। स्पेस की कोई तो भाई चिंता ही नहीं है यहाँ पे। एंड यहाँ पे जो है अपने को एक ट्वेल्व वोल्ट का लैंप यहाँ पे दिया गया है। एंड अगर मैं इसको पूरा फोल्ड कर देता हूँ तो अच्छी खासी जो है स्पेस यहाँ पे अपने को देखने को मिल रही है, जो कि भाई गाड़ी ना पूरी कंप्लीट अच्छा पैकेज दिया गया है। बहुत भाई बस प्राइस जो है ना इसकी बहुत ही हाई चली जाती है, उसकी वजह से जो है ना गाड़ी वैल्यू फॉर मनी लगती नहीं है। एंड कुछ इस तरह से जो इसका बूट भी अपन बंद कर सकते हैं। एंड अगर आपको गाड़ी अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। एंड फिर से इस, इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा मैं, अगर आपको वीडियो नहीं अच्छा लगा हो तो। एंड कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। वीडियो देखने का आपका धन्यवाद, thank you so much.